श्रीमद भागवतम, सकंद साथ, भगवद विज्ञान, अध्याय तेरह, सिधव पुरुष का आचरण श्रीनारद मुनी ने कहा, जो व्यक्ति आध्यात में ज्यान की साधना कर सकता है, उसे सारे भौतिक संबंधों का त्याग कर देना चाहिए, और देह को जीवन्त बनाए रखते हुए, उसे हर गाव में सिर्फ एक राद बिताते हुए, एक जगा से दूसरी जगा भ्रमन करना चाहिए, इस तरह से सन्यासी को शरीर की जरूरतों के लिए किसी पर आश्रित हुए बिना सारे संसार में विचरन करना चाहिए, सन्यासी को अपने शरीर ढखने के लिए वस्त्र का उप्योग नहीं करना चाहिए, वो सिर्फ एक लंगोटी पहन सकता है, वो भी सिर्फ चाहिए, किसी भी व्यक्ति या स्थान पर निर्भर न रहते हुए उन्हें सभी प्राणियों का मित्र होना चाहिए और नारायन का शांत, अनन्य भक्त होना चाहिए, इस प्रकार उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान में विचरन करना चाहिए, सन्यासी को चाहिए कि वो स आपको समझने का प्रयास करना चाहिए और स्वयम में स्थित रहना चाहिए इस तरह से उसे यह एहसास होना चाहिए कि जीवन की बध और मुक्त स्थितियां केवल भ्रम हैं, वास्तविक नहीं है इस उच्च ज्यान के साथ उसे केवल सर्वव्यापी परम सत्य को ही देखना चाहिए चुंकि भौतिक देह का नाश होना निश्चित है और मनुष्य की आयूस्थिर नहीं है इसलिए ना तो मृत्यू की प्रशंसा करनी चाहिए और नहीं जीवन की इसके बदले मनुष्य को शाश्वत समय तत्व पर ध्यान देना चाहिए जिसमें जीव स्वयम को प्रकट करता है और विलीन हो जाता है समय को व्यर्थ गवाने वाला यानि की आत्मिक लाब से रहित साहित्य को त्याग देना चाहिए आजी विका के लिए कोई भी शिक्षक ना बने नहीं वाद विवाद में भाग ले नहीं वो किसी कारण या पक्ष में सहभागी न हो सन्यासी को चाहिए कि वो न तो अनेक शिश्य एकत्र करने के लिए भौतिक लाबों का बहकावा दे न व्यर्थी अनेक पुस्तके पढ़े न जीवन्यापन के साधन के रूप में व्याख्यान दे न व्यर्थी भौतिक एश्वर्य बढ़ाने का कभी कोई प्रयास करे आध्यात्मिक चेतना में उपर उठे एक शांत और समदर्शी व्यक्ति के लिए सन्यासी होने का प्रतीक जैसे कि तृदंड और कमंडल स्विकार करना आवश्यक नहीं है आवश्यक्ता के अनुसार वो कभी कभी इन प्रतीकों को धारन कर सकता है और कभी कभी छोड़ भी सकता है पुजनिय व्यक्ति मानव समाज की दृष्टी में अपना परिचे नहीं देता है लेकिन उनके व्यवहार से उनका उद्देशिस पष्ट हो जाता है उन्हें मानव समाज के बीच अपने आपको एक चंचल बालक के रूप में प्रदर्शित करना चाहिए और सरवोत्तम विचारशील वक्ता होने के बाद भी उन्हें स्वयम को एक मूख व्यक्ति के समान प्रस्तुत करना चाहिए इतिहास के एक उदाहरण के रूप में ग्यानी साधू संत प्रहलाद महाराज और एक अजगर के समान भोजन करने वाले महामुनी के बीच हुए प्राचीन संबाद की कहानी सुनाते हैं भगवान के परम प्रिय सेवक प्रहलाद महाराज एक बार अपने कुछ विश्वस्त निकट्स्थों के साथ संतों के स्वभाव का अध्यान करने हेतू स्रिष्टी के भ्रमन पर निकले इस प्रकार वे कावेरी तट पर पहुँँचे जहां सहिय नामक एक परवत स्थित था वहां उन्हें धूल धूसरित होकर भूमी पर लेटे एक महान साथु मिले लेकिन वे आध्यात्मिक द्रिष्टी से अत्यधिक उन्नत थे लोग उस महात्मा के काम, उसके लक्षन, उसकी बात और उसके वर्नाश्रम धर्म से यह नहीं समझ पाए कि वो वही था जिसे वे जानते थे महाभागवत प्रहलाद महाराज ने उस साथु पूरुष की पूजा की जिसने अजगर वृत्ती अपना रखी थी पूजा करने के पश्चात और उसके चरणकमलू को अपने सिर पर रखकर प्रहलाद महाराज ने उस साथु को समझने के उद्देशे से विनमरता से पूछा तपस्वी को बहुत मोटा देखकर प्रहलाद महाराज ने कहा श्रीमान आप अपनी जीवी का चलाने के लिए कोई भी काम नहीं करते इसके बावजूद आपका स्वस्थ शरीर एक भोग विलासी व्यक्ति के समान सुद्रड है मुझे पता है कि यदि कोई बहुत धनाड्य हो और उसे कुछ करना ना हो तो वो सिर्फ खाकर, सोकर और कोई काम न करके काफी मोटा अवश्य हो जाता है हे बुद्धिमान ब्राहमन तुम कुछ नहीं करते और इसी कारण तुम लेटे हुए हो ये बात तो समझ आती है कि तुम्हारे पास भोग विलास के लिए धन नहीं है तो फिर तुम्हारा शरीर इतना भरा पूरा कैसे हो गया? ऐसी परिस्थिती में यदि तुम मेरे प्रश्न को उचित मानते हो तो कृपा करके समझाओ कि यह कैसे संभव हुआ? मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि महाराज आप विद्वान, कुशल और हर प्रकार से बुद्धिमान है आप अती सुन्दर्ता से बोलते हैं, आपके शब्द दिल को भाते हैं आप देख रहे हैं कि सब लोग सकॉम कर्म में लगे हुए हैं फिर भी आप यहां निश्क्रिय पड़े हुए हैं नारद मुनी ने आगे कहा, जब दैतिराज प्रहलाद महाराज उस साधू पुरुष से इस तरह से प्रशन कर रहे थे तो वो उनके मुह से निकले मधूर और ज्यानपूर्ण शब्दों की अमरित वर्शा से मोहित हो गया और मुस्कुराते हुए प्रहलाद महाराज की जिग्यासा का उत्तर दिया साधू ब्रामन ने कहा हे श्रेष्ट असूर दानव हे प्रहलाद महाराज आप सभ्य वर्शिक्षित पुरुषों द्वारा पूजनिये हैं आपके पास दिव्य द्रिष्टी है जिससे आप मनुश्यों के चरित्र को देख सकते हैं और उनके कर्मों के परिणामों को समझ सकते हैं इसलिए आप जीवन की विभिन अवस्थाओं से अवगत हैं सब एश्वर्य से परिपूर्ण भगवान नारायन आपकी शुद्ध भक्ती के कारण आपके हृदय के केंद्र में सर्वोच हैं वे अज्यानता का अंधकार उसी तरह दूर करते हैं जैसे सूर्य ब्रह्मान से अंधकार को मिटा देता है हे राजन आप तो सब कुछ जानते ही हैं फिर भी आपने कुछ प्रशन पूछे हैं अतह जैसा मैंने गुरूजनों से सुनकर सीखा है उसके अनुसार ही उनका उत्तर देने का प्रयास करूँगा इस विशय में चुप रहना मेरे लिए असंभव है क्यूंकि जो आत्मशुद्धी की इच्छा रखता है उसके लिए आप जैसे व्यक्ति से समवाद करना ही श्रेष्ट है अत्रिप्त भहतिक इच्छाओं के कारण मैं भहतिक प्रकृती के नियमों की लहरों में बह रहा था और इस प्रकार मैं जीवन के विभिन रूपों में अस्तित्व के लिए संगर्ष करते हुए विभिन गति विधियों में लगा हुआ था विकास प्रक्रिया के दौरान जो अवांचनिय सांसारिक सुखों हेतू किये गए कर्मों के कारण उत्पन होती है मुझे मनुष्य योनी मिली है जो स्वर्ग लोक, मोक्ष, निमने योनियों या मानव जन्मों में पुनर जन्म तक ले जा सकती है इस मानवी जीवन में पुरुष और महिलाएं कामुक्ता के सुख के लिए एक जुठ होते हैं परन्तु वास्तविक अनुभव से हमने देखा है कि उनमें से कोई भी सुखी नहीं है इसलिए विपरीत परिनामों को देखते हुए मैंने भौतिक वादी गती विधियों में भाग लेना बंद कर दिया है जीवों के लिए जीवन का वास्तविक स्वरूप आध्यात्मिक सुख का है और यही सच्चा सुख है इस सुख को तभी प्राप्त किया जा सकता है जब मनुष्य सारे भौतिक तावादी कार्यकलापों को बंद कर दे भोतिक इंद्रिय भोग मात्र एक कल्पना मात्र है, इसलिए इस विशय पर विचार करके मैंने सारे भोतिक कारेकलाब बंद कर दिये हैं और अब यहां लेटा हुआ हूँ इस प्रकार शरीर के अंदर रहने वाली आत्मा अपने हित को भूल जाती है क्योंकि वो अपनी पहचान शरीर से बनाने लगती है क्योंकि शरीर भोतिक होता है, इसलिए उसका स्वाभाविक जुकाव भोतिक दुनिया की विविदताओं की ओर होता है इस तरह जीवन एकाई भोतिक अस्तित्व के दुखों को भोगती है ठीक वैसे ही जैसे एक हिरन, अपनी अग्यानता के कारण, घास से धंके कुए में दिख रहे पानी को नहीं देख पाता और पानी के लिए इधर उधर दोड़ता रहता है ठीक उसी तरह से यह जीव भी, जो भोतिक शरीर से आवरित है, अपने अंदर के सुख को नहीं देख पाता और भोतिक जगत में सुख की खोज में लगा रहता है जीव सुख प्राप्त करना चाहता है और दुखों के कारणों से दूर रहना चाहता है किन्तु जीवों के शरीर प्रकृति के पूर्ण नियंत्रण में होते हैं, अतवे विभिन शरीरों के लिए जो भी योजनाएं बनाते हैं वे आंततव व्यर्थ हो जाती हैं। भौतिक क्रियाकलाप हमेशा तीन प्रकार के दुखों आध्यात्मिक, प्राकृतिक और शारीरिक के साथ मिश्रित होते हैं। इसलिए, यदि कोई ऐसी क्रियाएं करके कुछ सफलता प्राप्त भी कर ले, तो उस सफलता से क्या लाब? उसे फिर भी जन्म, मृत्यू, बुडापा, बीमारी और अपने कर्मों के फल भोगने होंगे। ब्रामन ने आगे कहा, मैं सच मुझ देख रहा हूं कि अपनी इंद्रियों के वशीभूत हुआ एक धनी व्यक्ति किस तरह धन संचित करने का अत्यंत लोभी होता है। अत्य संपत्ति और एश्वर्य होते हुए भी चारों और से भय के कारण वो अनिद्रा रोग का शिकार बन जाता है। जिन व्यक्तियों को भोतिक रूप से शक्तिशाली और धनी माना जाता है। वे अक्सर सरकारी नियमों, चोरों और ठगों, दुश्मनों, परिवार के सदस्यों, जानवरों, पक्षियों, दान लेने वालों, समय के बेड़ा पारक पहलू और यहां तक की अपने आप से भी चिंतित रहते हैं। नतीजितन, वे हमेशा डरे हुए रहते हैं। मानव समाज के बुद्धिमान लोगों को हृदे से शोक, लोब, भय, क्रोध, मो, दरिद्रता और अनावशक श्रम के मूल कारण का त्याग कर देना चाहिए। इन सब के पीछे की असली वजह जरूरत से ज्यादा प्रतिष्ठा और पैसों की चाहत है। मधुमक्ही और अजगर दो महान आध्यात में गुरू हैं जो हमें ये सिखाते हैं कि कैसे कम से कम इकठा करके सन्तुष्ट रहा जा सकता है। और एक ही स्थान पर कैसे स्थिर रहा जा सकता है। मधुमक्खी से मैंने ये ग्यान लिया है कि धन जमा करने की इच्छा को कैसे दूर रखना चाहिए, क्यूंकि पैसे चाहे शेहद जितने ही अच्छे हों, किन्तु वे किसी के भी स्वामी को मार कर पैसे ले जा सकते हैं। मैं किसी भी चीज को पाने के लिए प्रयास नहीं करता हूं, बल्कि जो कुछ भी अपने आप मिल जाता है, उसी से संतुष्ट रहता हूं। अगर कुछ नहीं मिलता, तो मैं अजगर की तरह शान्त रहता हूं, धैर्य रखता हूं और कई-कई दिनों तक पड़ा रहता हूं। कभी मैं दिन में खाता हूं तो कभी रात में। इस तरह से जो भी आसानी से मिल जाता है, वही खा लेता हूं। मेरे भाग ये से जो कुछ भी शरीर धकने के लिए मिल जाता है, चाहे वो क्षाम वस्त्र हो या रेश्मी या सूती कपड़ा, चाहे वो पेड की छाल हो या मरिक चर्म, मैं उसे पहनता हूं। मैं उसके साथ पूर्ण संतुष्ट रहता हूं और कभी दुविधा में नहीं पड़ता। कभी मैं पृत्वी पर, कभी पत्तियों पर, घास या पत्थर पर तो कभी राख के धेर पर सोता हूं, और कभी-कभी अन्य लोगों की इच्छा से, महलों के उंचे दर्जे के बिस्तरों पर और तकियों पर सोता हूं। हे मेरे प्रभू, कभी-कभी मैं स्नान करके पूरे शरीर पर चंदन लगाता हूं, फूलों की माला पहनता हूं और अच्छे वस्त्र और जेवर पहनता हूं। फिर मैं राजा की तरह हाथी की पीट पर या रत या घोडे पर सवार होकर घूमता हूं। लेकिन कभी-कभी मैं भूत-प्रेट से ग्रस्त व्यक्ती की तरह नंगे बदन घूमता हूं। लोग बाग अलग-अलग स्वभाव के होते हैं, इसलिए उनकी प्रशंसा करना या बुराई करना मेरा काम नहीं है। मैं तो इस उम्मीद के साथ उनके कल्यान की कामना करता हूं कि वे एक दिन परमात्मा कृष्ण के साथ मिल जाएंगे। अच्छे और बुरे के बीच के मानसिक भेदभाव को एक एकाई के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए और उसे मन में स्थापित किया जाना चाहिए फिर मन को मिथ्या अहनकार में लगाया जाना चाहिए इस मिथ्या अहनकार को भौतिक उर्जा में लगाया जाना चाहिए मिथ्या भेदभाव से लड़ने की प्रक्रिया यही है विद्वान विचारशील व्यक्ति को ये जानना आवश्यक है कि भौतिक दुनिया मात्र मोह है किन्तु ये बोध केवल आत्मसाक्षातकार के माध्यम से ही संभव है ऐसे आत्मसाक्षातकारी व्यक्ति को जिसने प्रत्यक्ष रूप से सत्य को देखा है आत्मसाक्षातकार होने के कारण समस्त भौतिक गतिविधियों से सन्यास ले लेना चाहिए प्रहलाद महाराज, नहसंदे आप एक आत्मग्यानी आत्मा और भगवान के भक्त हैं आप ना तो लोगों की राय की परवा करते हैं और नहीं दिखावटी शास्त्रों की इसलिए मैंने बिना किसी जिजग के आपको अपने आत्म साक्षातकार का इतिहास सुना दिया नारद मुनी ने आगे कहा, साधू के इन उपदेशों को सुनकर असुरों के राजा प्रहलाद महाराज ने पूर्ण संत, परमहंस के वृत्ती संबंधी कर्तव्यों को समझ लिया तत पश्चात उन्होंने उस साधू की विधिपूर्वक पूजा की और उससे अनुमती लेकर अपने घर के लिए प्रस्थान किया